आधुनिक भारत के सपने को साकार करने के लिए नेक्स्ट जनरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर अत्यंत आवश्यक है। इसी विजन के साथ माननीय प्रधानमंत्री द्वारा माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की गरिमामयी उपस्थिति में मार्च दो हज़ार उन्नीस में दिल्ली गाजियाबाद मेरठ के बीच बनाई जा रही भारत की प्रथम regional rail का शिलान्यास किया गया। इस नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में शामिल परियोजना का कार्यान्वयन N C R T C द्वारा किया जा रहा है। रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम यानी R R T S के कार्यान्वयन में Make in India को बढ़ावा देना N C R T C की एक अभिन्न रणनीति रही है। atmanirbhar bharat के लक्ष्य की ओर बढ़ती ये पहली regional rail भारत में हैदराबाद में डिजाइन की जा रही है तथा सौ प्रतिशत ट्रेनों का निर्माण गुजरात के सावली में हो रहा है। सुरक्षा के लिहाज से उपयोग किए जाने वाले सभी प्लेटफॉर्म स्क्रीन डोर्स आज तक आयात किए जा रहे थे। माननीय प्रधानमंत्री के atmanirbhar bharat के स्वप्न को ध्यान में रखते हुए N C R T C platform screen doors का स्वदेशी निर्माण करने की तकनीक विकसित कर रहा है। इसके प्रोटोटाइप का अभी हाल ही में सफलतापूर्वक परीक्षण भी किया गया है। एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की डिजाइन स्पीड वाली R R T S train के लिए अनुकूल ट्रैक स्लैब्स भारत में ही निर्मित किए जा रहे हैं। विश्व स्तरीय तकनीक से बनने वाले इन ट्रैक्स को डिजाइन करने की क्षमता अब N C R T C ने हासिल कर ली है और ये ट्रैक देश में पहली बार स्वदेशी रूप से निर्मित किए जा रहे हैं। इन ट्रैक स्लैब्स की कास्टिंग मेरठ स्थित फैक्ट्री में हो रही है। इतना ही नहीं, N C R T C विश्व में पहली बार L T E backbone पर आधारित E T C S level two signalling system का उपयोग करने जा रहा है, जिसका कार्यान्वयन Make in India के दिशा निर्देशों के अंतर्गत किया जा रहा है। इस बयासी किलोमीटर लंबी regional rail परियोजना से पश्चिमी उत्तर प्रदेश को तीव्र गति से दिल्ली से जोड़ा जा रहा है, जिससे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के करोड़ों निवासी लाभान्वित होंगे और साथ ही उनकी शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य सेवा और आर्थिक अवसरों तक पहुंच भी बढ़ेगी। दिल्ली से मेरठ के बीच चलने वाली इस रैपिड रेल का निर्माण कार्य तीव्र गति से चल रहा है। कोरोना जैसी महामारी के बावजूद N C R T C state of the art तकनीक के प्रयोग से लगातार कार्य जारी रखकर दो हज़ार तेईस तक सत्रह किलोमीटर के प्रायोरिटी corridor का काम पूरा करने के अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर है। इसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए दस हजार से ज्यादा वर्कर्स एवं ग्यारह सौ इंजीनियर्स दिन रात कार्य कर रहे हैं। atmanirbhar bharat की ओर हम गति से प्रगति के पथ पर अग्रसर हैं।